कोमल सुबह सुबह ही अपने पति सुमित से लड़ रही होती है। तभी सरला अपनी बहू के कमरे में पहुंचती है।
अरे बहू, क्या हुआ? बहू क्यों सुबह सुबह लड़ रही है? थोड़ा तो समझा कर सुमित को, उसे ऑफिस जाना है, लेकिन नहीं, तुझे क्या ही फर्क पड़ता है।
माँ रहने दो इसे, इसे बस अपनी पड़ी रहती है। एक बार भी ये हमारे बारे में नहीं सोचती, ये हमेशा अपने बारे में पहले सोचती है।
तू जा ऑफिस और बहू तू घर का काम कर जाकर, सुबह सुबह घर का माहौल बिगाड़ने पर लगी हुई है।
माँ जी, आपको ये लड़ाई झगड़ा दिख रहा है, लेकिन आप ये नहीं देख रही हो कि आपका बेटा देर रात घर आता है।
अरे तो क्या हो गया, कभी कभी लेट ही घर आ गया तो। अब इस उम्र में ये घर से रात को लेट नहीं आएगा तो क्या इस घर तो क्या इस घर की बहू होकर रात भर बाहर घूमेगी तू? आखिर चाहती क्या है तू?
सुख शांति और अपने पति पर कंट्रोल।
देख लो अब तुम दोनों, मैं तो तुम दोनों के बीच कुछ बोलती ही बेकार हूँ।
सुमित तो ऑफिस के लिए निकल जाता है, लेकिन दूसरी तरफ कोमल घर का काम करने में लग जाती है और अपने पति के बारे में ही सोच रही होती है।
माँ जी भी अपने बेटे को हर बात पर सपोर्ट करके उन्हें सर पर चढ़ा रही हैं, और अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो मैं इस आदमी को बर्दाश्त नहीं करूंगी। लेकिन माँ जी भी इन्हें बहुत छूट दे रही हैं। अब मैं भी दिखाती हूँ कैसे पति से परेशान होकर बीवी क्या कुछ नहीं कर सकती है।
अरे ओ सरला, कहाँ है तू? जल्दी से बाहर आ, हमें भंडारे की सब्जी लाने जाना है।
क्या? कहाँ हो रहा है भंडारा? पतीला ले लूँ क्या? रात में भी वही सब्जी चल जाएगी।
अरे ले ले, मैंने तो बाल्टी ली है, उसमें भी भर के लाएंगे। दो तीन दिन तो बड़े आराम से खाएंगे ये सब।
हाँ हाँ रुक, बस अभी आई।
अब अपनी सास के बाहर जाने के बाद ही कोमल अपनी दोस्त को फ़ोन लगाती है और घंटों उससे बातें करने लगती है, वो भी अपने पति की। और कुछ देर बाद जब सरला आती है तो वो देखती है कि उसकी बहू कमरे में सोई हुई है। अब सरला अपना काम खुद करती है और जब देर रात सुमित घर लेट आता है तो वो अपनी पत्नी को घूरते हुए देखकर कहता है,
कोमल, अगर तुम मुझे कुछ सुनाना चाहती हो ना प्लीज़ मुझे कुछ मत बोलना, क्योंकि मैं नहीं चाहता तुम्हें सुनाना अभी।
लेकिन मैंने तो कुछ भी नहीं कहा मेरी जान। वैसे आप ये बताओ कि आजकल आप इतना लेट क्यों आते हो? आपको पता है मैंने खाना भी नहीं खाया, आपका ही इंतजार कर रही थी।
ये क्या कर रही हो? अचानक से इतना प्यार कहाँ से आ गया? कहीं तुम्हारी कोई चाल तो नहीं इसमें? एक मिनट, कहीं तुम मुझे मारना तो नहीं चाहती?
अरे आप भी ना अपनी भोली भाली बीवी पर शक कर रही हो। मैं तो आपसे इतना प्यार करती हूँ जितना तो आपने सोचा भी नहीं होगा कभी।
अच्छा, अगर ऐसा है ना तो मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। बस तुम हुक्म करो, मैं तो जान दे दूँ तुम्हारे लिए।
जान वान नहीं चाहिए मुझे, मुझे तो बस तुम्हारा साथ चाहिए आखिरी समय तक।
आज के बाद सीधा मैं ऑफिस से घर आऊँगा। मेरे दोस्त कितना भी कहे कि उनकी बंदी छोड़ गई इस गम में पी ले, या उनकी नई बंदी पट गई इस गम में पी ले, लेकिन नहीं, मैं नहीं रुकूंगा, मैं वापस घर आऊँगा, वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए, क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ।
ओ, तुम कितने अच्छे हो बेबी।
ये सब तो कोमल की ही चाल थी और वो अपने चाल में कामयाब भी हो रही थी। अब अगले ही दिन सुबह सुबह सरला चाय पीते हुए अपनी बहू से कहती है,
बहू, ये क्या चाय बनाई है तूने? ये चाय है? अगर इसे तू चाय कहती है तो जहर भी डाल दिया होता, शायद ये मीठी ही हो जाती, लेकिन नहीं, तुझसे तो कोई काम ठीक से नहीं होता है।
अरे अरे माँ, आप भी ना क्यों सुना रही हो उसे? अरे माँ, ये चाय मैंने बनाई है, आप तो खामा खा इसको इतना कुछ कह रही हो।
हाय दैया, तू कब से चाय बनाने लगा? तेरी तबीयत तो ठीक है? क्या हुआ? कल तक तो दोनों एक दूसरे की जान के दुश्मन बने थे और सुबह होते होते ऐसा क्या हो गया कि तू उसके सर का इल्जाम अपने सर ले रहा है?
माँ जी ऐसा कुछ भी नहीं है, ये चाय तो इन्होंने ही बनाई है।
हाँ हाँ, मुझे अच्छे से पता है, इसे चाय बनाना आता भी है कि नहीं। जिसे ये नहीं पता कि चाय की पत्ती कहाँ है, वो चाय बनाएगा।
सरला को पता था कि चाय उसकी बहू ने ही बनाई है, लेकिन उस चाय में चीनी नहीं थी, जिसका इल्ज़ाम सुमित अपने सर ले रहा था। अब जब सुमित ऑफिस जाने लगता है तभी अचानक से कोमल चिल्ला पड़ती है।
माँ जी, माँ जी मेरे पेट में बहुत दर्द है, माँ जी।
क्या हुआ तुम्हें? हाँ, क्या हो गया अचानक से? चलो चलो सोफे पे बैठो, आराम से बैठो।
अरे बहू, क्या हुआ जो ऐसे चिल्ला रही है? कहीं मैं दादी तो नहीं बनने वाली?
नहीं नहीं माँ जी, मेरे पेट में बच्चा नहीं, गैस है गैस, उससे ही मेरे पेट में अचानक से दर्द शुरू हो गया।
हे प्रभु, तेरी जीभ पर तो कंट्रोल ही नहीं है। तुझे कितनी बार कहा है फिंगर मोमोज मत खाया कर, लेकिन तू भी है कि सुनती ही नहीं है मेरी।
कोमल ये सब जानबूझकर कर रही थी ताकि वो अपने पति को अपने कंट्रोल में रख सके। और सुमित भी अब अपनी पत्नी के पेट दर्द की वजह से छुट्टी कर लेता है। ये देख सरला का पारा हाई हो जाता है।
अरे तूने किस खुशी में छुट्टी कर ली है? नहीं नहीं, मुझे तू घर में नहीं चाहिए। अरे तू ऐसे छुट्टियां करेगा तो कैसे काम चलेगा? और आज से पहले मेरी तबीयत इतनी खराब तो नहीं हुई, मुझे हॉस्पिटल में भी कई बार भर्ती कराया गया है, लेकिन क्या कभी तूने मेरे लिए अपनी माँ के लिए छुट्टी की है वहाँ?
माँ, क्यों कलेश करना चाहती हो आप? अरे मैं कोमल के साथ रहना चाहता हूँ, उसकी तबीयत खराब है माँ, उसको मेरी जरूरत है।
तुझे तो ये औरत अपने काले जादू से वश में कर रही है, लेकिन तू है कि तुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
माँ, मैं आपसे ना बाद में आके बात करता हूँ, जब तक आप एक काम कीजिए ना, आप घर के काम कर लीजिए। कोमल से तो हो नहीं पाएगा ना, बेचारी बीमार है।
राम रे राम, ये क्या देख रही हूँ सरला मैं, तेरे आंखों के सामने तेरे बेटे बहू ये सब कर रहे हैं।
वही तो मैं भी देखकर हैरान हूँ और मुझे विश्वास भी नहीं हो रहा कि ये सब क्या है। और ये औरत इस घर की बहू कम और अपने पति पर बोझ हो रही है ज्यादा।
तू एकदम सही कह रही है, तेरा बेटा भी जोड़ू का गुलाम हो चुका है। वैसे शादी के बाद जो बेटे माँ के पल्लू में बंधे रहते हैं तो वो बीवी के आते ही अपने माँ के पल्लू को भूल जाते हैं, और ये तो सही उदाहरण है तेरे सामने।
अभी तो शुरुआत है, ना जाने ये मेरे बेटे से और क्या क्या करवाएगी।
देख, मैं तो तुझे कल भी यही कहती थी और आज भी यही कहती हूँ, अपनी बहू पे पकड़ बनाए रख।
अब ऐसे ही कई और दिन बीत जाते हैं और सरला अपने बेटे में बहुत बदलाव देखती है। तभी सुमित कोमल के लिए खाना लेकर जा रहा होता है, कभी वो चाय बना रहा होता है और हद तो तब हो जाती है जब सुमित अपनी माँ से कहता है,
माँ सुनो ना, अरे कोमल की तबीयत देखो कितनी खराब है, बेचारी ठीक से चल नहीं पाती माँ, और आप हो क्या पता नहीं क्या क्या बोले जा रही हो।
अरे मेरा लल्ला, तुझे तेरी बीवी की कितनी चिंता हो रही है ना, जो तू बेशर्मों की तरह मुझे ये कहने आया है कि मैं काम कर लूं। तेरी बीवी अब तुझ पर बोझ जो हो चुकी है और तू भी किसी काम का नहीं रहा। ऐसा करती हूँ, तू इसे इसके मायके रखी आ और मैं तेरी दूसरी शादी करवा देती हूँ, ताकि तू अपनी बीवी की दुनिया से बाहर निकले और कमाने जाए।
इतना सुनते ही कोमल अपने कमरे से निकलती है और अपनी सास से कहती है,
माँ जी ऐसे कैसे आप मेरे होते हुए अपने बेटे की दूसरी शादी के बारे में सोच सकती हो?
ठीक वैसे ही जैसे तूने मेरे बेटे को अपने वश में कर रखा है, उसे पूरी तरह से लाचार कर दिया और तू अपने पति पर बोझ बनी हुई है।
सही कह रही है माँ, मैं भी पिछले कई दिनों से ना घर के बाहर नहीं गया हूँ और घर के कामों में लगा रहता हूँ। कभी झाड़ू मारता हूँ, कभी कपड़े धोता हूँ, कभी कुछ करता हूँ। मुझसे नहीं होता ये सब। पता नहीं क्या कर दिया तुमने मुझे, मुझे पता नहीं क्या हो गया था।
सुमित को देर से ही सही लेकिन अकल तो आती है और वो अपनी बीवी की गुलामी को छोड़कर बाहर काम पर निकलता है, वरना तो उसकी पत्नी ने उसे कहीं जाने ना देने का मन ही बना लिया था।
धनी राम का नाम उसके माता पिता ने बड़े ही अरमानों से रखा था, लेकिन कहते हैं ना, जब किस्मत ही गरीब हो तो अमीरों वाला नाम भी किसी काम का नहीं। धनी राम एक गरीब मिट्टी का बर्तन बनाने वाला कुम्हार था। उसके घर में आए दिन कोई ना कोई परेशानी आया करती। ऐसे ही एक दिन धनी राम अपनी बीवी सुंदरी, जो कि दिखने में सावली थी, उससे कहता है,
सुंदरी सगुन कहाँ है, दिख नहीं रही है। देखो कहीं किसी के साथ लड़ तो नहीं रही है ना? हमेशा किसी ना किसी से लड़ते रहती है। तंग आ चुका हूँ मैं इसकी इन सब हरकतों से।
आखिर बेटी किसकी है? आपकी ही है ना। कुछ तो गुण होने चाहिए आपके, तभी तो आपकी बेटी कहलाएगी धनीराम। वैसे मुझे कुछ पूछना था आपसे, पूछूं?
हाँ हाँ, बेफिक्र होकर पूछो, इसमें मुझसे इजाज़त लेने वाली क्या बात है।
देखिए बुरा मत मानना, वैसे आपका नाम क्या सोचकर आपके माता पिताजी ने धनीराम रख दिया?
बस नाम के धनी राम हो, लेकिन जेब से कड़के हो आप।
अच्छा चलो, मेरा नाम तो फिर भी चल जाता, लेकिन तुम्हारा नाम तुम्हारे माँ पिताजी ने क्या सोचकर सुंदरी रख दिया। हंसी आती है तुम्हारा नाम सुनकर, नाम बड़े और दर्शन छोटे।
नाम है, कुछ भी रख सकते हैं। वैसे भी माँ कहती है जब मैं पैदा हुई थी बिल्कुल दूध के जैसी थी।
अच्छा तो अचानक से ऐसे कैसे हो गया? तुम्हारे माँ और पिताजी ने तुम्हें पैदा होते ही धूप में सेकने के लिए रख दिया था क्या बाहर, जो दूध जैसे सफ़ेद से काली कढ़ाई जैसी कलूटी हो गई?
देखिए जी, आप ना कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो। मैंने आपको इतना ज्यादा नहीं कहा था कि आप मुझे सुनाए जा रहे हो। मैं आपसे बात नहीं करूंगी।
भला टली, जाओ अब शगुन को देखो, पता नहीं किसके साथ झगड़ा कर रही होगी।
सुंदरी अपनी बेटी शगुन को ढूंढने चली जाती है, क्योंकि उन दोनों की बेटी शगुन बहुत ही मुंहफट थी। आए दिन उसकी किसी ना किसी से लड़ाई हो जाया करती। एक दिन धनी राम मिट्टी के कुछ बर्तन बना रहा था, तभी वहां एक गाड़ी आकर रुकती है और उसमें से एक अमीर आदमी निकलता है।
सुनो, यह मिट्टी का बर्तन कैसे दिए? और हाँ, अगर सही दाम लगाओगे तो मैं तुम्हारे यहाँ से ज्यादा बर्तन लूंगा।
मालिक ज़्यादा महंगा नहीं है, आपको जितने बर्तन लेने हैं ले लीजिए, सही दाम लगा कर दूंगा।
अरे नहीं नहीं, तुम अभी बताओ, वैसे भी तुम गरीब लोग ना बाद में पीछे पड़ जाते हो, उससे पहले तुम अपना हिसाब बता दो।
अरे मालिक आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको गलत चीज़ नहीं दूंगा, आपके लिए यही सही सौदा होगा।
हाँ हाँ समझ गया, अब ज़्यादा चापलूसी मत करो, ठीक है? अब एक काम करो, मैं जितना सामान बता दूँ पैक करवा के गाड़ी में रखवा दो।
धनी राम सेठ की बात मानकर सारा सामान गाड़ी में रख रहा होता है। तभी वहां शगुन आ जाती है और अपने पिता को काम करता हुआ देखकर उसकी मदद करने लगती है। सुबह से शाम हो गई, बाप बेटी बात कर ही रहे थे कि तभी सुंदरी आकर कहती है,
अरे वाह, आज तो बहुत पैसों की कमाई हो गई। आज मैं कुछ अच्छा बनाऊंगी खाने में। बहुत दिन हो गए सूखी रोटी और नमक खाते हुए।
हाँ बना लेना, पैसे दिखे नहीं तो उड़ाना शुरू हो गया इनका। हम दोनों थके हुए हैं, हमें पानी पिला दो, लेकिन नहीं, पैसे चाहिए इनको।
क्या करूं, अब पैसे देखकर खुश होना भी बंद कर दूं क्या? वैसे भी मैं अपने लिए नहीं कह रही हूँ, घर में अगर कुछ अच्छा बनेगा तो मैं ही सिर्फ नहीं खाऊंगी, बल्कि तुम दोनों भी मेरे हाथों का खाओगे।
हाँ हाँ पता है, आप हमारे लिए बहुत कुछ करती हो, लेकिन पिताजी ये कौन था जो इतने सारे मिट्टी के बर्तन खरीद कर ले गए?
होगा कोई नेक बंदा जिसे हमारी गरीबी देखकर दया आ गई होगी, या फिर ऊपर वाले का कोई भेजा हुआ फरिश्ता होगा।
कोई भी था, लेकिन हमारे लिए किसी भगवान से कम नहीं था। बस ऐसे ही हमारी मिट्टी के बर्तन बिकते जाएं बस।
तीनों उस रात को अच्छा और स्वादिष्ट खाना खाते हैं और ऐसे ही अगली सुबह फिर से वही इंसान बर्तन लेने आता है और ऐसे ही कई दिनों तक हुआ।
अब तो धनीराम के पास पैसे भी आ गए थे। बचे हुए पैसों से और बर्तन बनाता वो और बेचता। ऐसे ही एक दिन धनीराम और उसकी बेटी बर्तन बना रहे थे, तभी उनके घर उनकी पड़ोसन शांता आती है।
क्या बात है धनीराम जी, बड़े जोरों शोरों से बर्तन बजाए जा रहे हो। आपको देखकर ऐसा लग रहा है जैसे आपको बहुत जल्दी है। कोई आने वाला है क्या आपकी मिट्टी के बर्तन लेने वाला?
हाँ बहन जी, एक ग्राहक है जो हर दो या तीन दिन में आकर कुछ बर्तन लेकर जाता है, बस उनके लिए ही ये बर्तन बना रहा हूँ।
अच्छा, आपके हाथ अमीर बकरा फंस गया। जितना लूटना है अभी उसे लूट लो, बार बार ये मौका नहीं मिलता।
एक बात बोलूं शांता चाची, जैसा आप सोच रही हो इतने भी गिरे हुए नहीं हैं हम। हमें जितनी ज़रूरत होगी हम उतनी ही कमाई करते हैं। गरीब हैं, लालची नहीं।
है तो पिद्दी भर की, लेकिन जुबान तो देखो कितनी लंबी निकलती है। आखिर कहाँ से सीखा है?
ये सोचना आपका काम नहीं है। आप जाओ, सभी के घर में क्या हो रहा है क्या नहीं, वहीं ताका झांकी करो।
शगुन कितना बोलती है, चुप हो जा, बड़ों से ऐसे बात नहीं करते, यही मैंने सिखाया है क्या तुझे?
नाम शगुन रखने से किसी के अंदर गुण नहीं आ जाते। माफ कीजिएगा धनीराम जी, लेकिन आपकी बेटी बहुत ही ज्यादा बदतमीज है।
शगुन जाओ तुम अंदर, और हाँ, आज तुम्हें खाना नहीं मिलेगा। जब तक तुम सुधर नहीं जाती तब तक तुम मुझसे बात तक मत करना।
धनीराम की बात सुनकर शांता वहां से मुंह बनाते हुए चली जाती है। धनीराम उदास था क्योंकि उसने अपनी बेटी पर गुस्सा जो किया। जब धनीराम अपनी बेटी को मनाने घर के अंदर जाता है तो देखता है कि उसकी बेटी घर पर नहीं थी और वो अपनी बेटी को ढूंढ रहा था। तभी सुंदरी धनीराम से पूछती है।
क्या हुआ, किसे ढूंढ रहे हो आप? बताओगे कुछ या अकेले ही ढूंढते रहोगे?
यहाँ अभी अभी शगुन आई थी, कहाँ गई? मुझे दिख नहीं रही है, बताओ कहाँ छुपी है शगुन? शगुन बेटी, शगुन, मुझे माफ़ कर दो, अपने बाबा को देखो बेटा, माफ़ कर दो, ऐसी जिद नहीं करते, अब बाहर आ जाओ।
आप घर में उसे क्यों ढूंढ रहे हो? वो घर के अंदर आई ही नहीं है, उसे बाहर ही ढूंढना पड़ेगा। चलिए उसे बाहर ढूंढते हैं।
सुंदरी, आज मैंने अपनी बेटी को पहली बार डांट दिया, मुझे चिंता हो रही है, पता नहीं कहाँ चली गई होगी मेरी बेटी।
लेकिन आपने उसे डांटा क्यों? क्या हो गया? आज इतने सालों बाद उसे क्यों डांटा आपने?
वो शांता बहन जी को उल्टा जवाब दे रही थी, इसलिए मैंने उसे डांट दिया और उसे कहा कि अंदर जाओ।
क्या आप भी ना उस शांता के लिए अपनी बेटी को डांट दिया। उस शांता की तो आदत ही है, घर घर जाएगी और लोगों को एक दूसरे के खिलाफ कान भरती है। आप भी ना कमाल करते हो।
दोनों बात कर ही रहे होते हैं तभी बाहर एक धमकी सी आवाज आती है।
सुनकर ऐसा लगा जैसे किसी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ हो। धनीराम और उसकी पत्नी दोनों बाहर जाकर देखते हैं तो लोगों की बहुत भीड़ लगी हुई थी। वो बाहर जाकर देखते हैं तो उनकी बेटी शगुन का एक्सीडेंट हो गया था। शगुन खून में लथपथ और धनीराम उसे गोद में उठाकर अस्पताल लेकर जाता है और डॉक्टर को कहता है,
डॉक्टर साहब मेरी बेटी को बचा लीजिए, कोई है जो मेरी मदद कर सके? मेरी बेटी का बहुत खून निकल रहा है, कोई तो बुला दो डॉक्टर को। अरे कोई तो मेरी मदद करो।
क्या हुआ? कौन है ये लड़की और इतना खून कैसे निकल रहा है?
ये मेरी बेटी है डॉक्टर साहब, गाड़ी से मेरी बेटी का एक्सीडेंट हो गया है, बचा लीजिए इसे प्लीज़, मेरी बेटी को बचा लीजिए प्लीज़ डॉक्टर साहब, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ।
लेकिन ये तो पुलिस केस है, जब तक पुलिस आके पूछताछ नहीं करती, हमें परमिशन नहीं देती, हम कोई मदद नहीं कर सकते आपकी।
डॉक्टर साहब अगर मेरी बेटी का इलाज अभी नहीं हुआ तो मेरी बेटी की जान चली जाएगी, प्लीज़ इसे बचा लीजिए प्लीज़ डॉक्टर साहब।
ठीक है, लेकिन ऑपरेशन में चार लाख रुपए लगेंगे। जितना जल्दी हो सके ना इंतजाम कर लीजिए, वरना आपकी बेटी को हम बचा नहीं पाएंगे।
चार लाख का सुनकर धनीराम और सुंदरी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। जैसे तैसे अपनी दुकान और घर बेचकर वो पूरे पैसे डॉक्टर को देता है और शगुन का ऑपरेशन होता है। कुछ घंटों बाद डॉक्टर धनीराम को खुशखबरी देता है, अब उसकी बेटी खतरे से बाहर थी। धनीराम और उसका परिवार एक साथ है, लेकिन पेट भरने के लिए वो दुकान नहीं है।
सरला की बहू शीतल की अचानक तबीयत खराब हो जाती है, जिसकी वजह से सरला को घर का सारा काम करना पड़ रहा था।
मुझे तो कभी कभी लगता है सास बनकर मैं घर की नौकरानी बन गई हूँ। इससे अच्छा तो पहले ही था, कम से कम इज्जत तो थी। अब ऐसी हालत में किसी ने देख लिया तो चार बातें बनाएंगे।
अरे अरे सरला, ये क्या कह रही है तू? बहू के होते हुए पोंछा लगा रही है।
आ गई डायन मेरे इज्जत का फालूदा निकालने।
कुछ कहा क्या तूने? वैसे तेरी बहू कहाँ है जो तू ये सब कर रही है?
अरे क्या बताऊं विमला, उसकी तो तबीयत खराब है और मुझे घर का सारा काम करना पड़ रहा है।
अरे रे, तेरे हाथ में पोंछा झाड़ू सूट ही नहीं करता है।
क्या बोल रही है? थोड़ा तेज बोला कर।
सरला, मैं तो बस यूं ही तुझसे मिलने चली आई। अब जब तू काम कर रही है तो मैं चलती हूँ।
विमला के जाने के बाद ही शीतल की सहेलियों का आना होता है।
अरे आंटी जी नमस्ते नमस्ते।
अरे बेटा तुम दोनों यहाँ, सब ठीक तो है ना? कहीं तुम दोनों को शीतल ने तो नहीं बुलाया?
अरे आंटी जी, हम तो शीतल से ही मिलने आए हैं। वैसे आप एक अच्छी सास हैं। आज के समय में किसी भी बहू को ऐसी सेवा करने वाली सास कहाँ मिलती है।
हाँ वो तो है।
मैं तो भगवान के हाथों मजबूर हूँ, वरना मेरा बस चले तो कब का अपनी बहू का गला दबा दूं।
कुछ कहा क्या आपने? बाद में आंटी जी। वैसे शीतल कहाँ है?
ये ले आ गई अपनी शीतल। और कैसी है तू? अब तो तेरी तबीयत ठीक है ना?
बहू इन्हें बैठा, मैं तब तक इनके लिए चाय नाश्ता लेकर आती हूँ।
ना आंटी जी, चाय नाश्ता से काम नहीं चलने वाला, हम तो बस काजू कतली ही खाएंगे।
हाँ हाँ, हमें तो बस काजू कतली ही खानी है इस खुशी के मौके पर।
जैसी मेरी बहू है वैसे ही उसकी ये दोनों सहेलियां हैं, भुक्कड़ कहीं की।
अब सरला चाय नाश्ते के साथ अपनी बहू की सहेलियों के लिए पास की हलवाई की दुकान से काजू कतली भी लेकर आती है और अब महिमा और पूनम काजू कतली खाते हुए सरला से कहते हैं,
वैसे कुछ भी कहो आंटी, जितना मज़ा काजू कतली खाने में है उससे ज़्यादा मज़ा तो मौसी बनाने में आने वाला है। क्यों शीतल?
अरे अरे, हमारी शीतल तो शर्मा गई। शीतल, जब मुझे महिमा ने बताया कि शीतल माँ बनने वाली है और हम मौसी, तो मैं बहुत खुश हुई।
ये तुम दोनों क्या बोले जा रही हो? मैं माँ, तुम मौसी, मतलब?
हाँ, मुझे भी कुछ समझ में नहीं आया, क्या मेरा कोई रोल नहीं है?
अरे आंटी जी, आप भी क्यों मजाक कर रहे हो? आप तो दादी बनोगे, दादी। अपनी शीतल जो इतनी बड़ी खुशखबरी देने वाली है।
अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसा होता तो ये बात तो पहले ही मुझे पता चलनी चाहिए थी।
अरे आप कैसी बात कर रही है आंटी जी, कल ही तो शीतल ने मुझे फ़ोन करके कहा था कि मुझे बहुत उल्टियाँ हुई है और अब कुछ चटपटा खाने का मन हो रहा है उसका।
हे भगवान, बहू तो सबको ये क्या बोलती फिर रही है? इसमें महिमा बिटिया की कोई गलती नहीं है, शीतल ही सबको गलत तरीके से सब बता रही है, जबकि बल्कि इसने तो कल मोमोज धाप के खाया था, उसके बाद तो इसे जो उल्टियां होनी शुरू हुई।
बताओ आंटी, हमने खामखा आपका हजार का चूना लगवा दिया। चलो कोई नहीं आंटी।
चल तो शीतल हम चलते हैं। हम तो यहाँ कुछ और ही सोच कर आए थे, लेकिन हमें क्या पता था यहाँ तो कुछ और ही मामला है।
आंटी अब बर्बाद नहीं होगा, चलो हम चलते हैं।
अब शीतल की सहेलियों के जाने के बाद सरला अपने सर को पीटते हुए कहती है,
राम रे राम, बहू जैसी तू है कम दिमाग की, वैसे ही तेरी ये दो नमूनी सहेलियां हैं। बता, हजार रुपए का चूना लगवा कर गई, झूठी अफवाह सुनाकर।
माँ जी मुझे तो याद ही नहीं कि मैंने इन दोनों को क्या बोला था।
अब शीतल उल्टियाँ की वजह से सरला के एक हजार का नुकसान हो जाता है, वो भी काजू कतली में। अब ऐसे ही समय बीत रहा होता है। एक रोज सुबह के समय शीतल हॉल में आती है और अपनी सास सरला से कहती है,
अरे माँ जी हैप्पी बर्थडे, आज तो पार्टी चाहिए माँ जी।
ये अफवाह कौन फैला रहा है कि आज मेरा जन्मदिन है?
और ये सब कौन मानता है बहू?
अरे माँ जी मैं हूँ ना, आपका जन्मदिन बहुत ही धूमधाम से मनाऊंगी।
कोई जरूरत नहीं है फिजूल की खर्च की। और खर्च का तो तू छोड़, हर बात पर जो अपनी उन दोनों सौतनों को जो यहाँ बुला लेती है, फिर वो आई तो तू जानती है कैसे मुंह खोलकर फरमाइशें करने लगती है।
लेकिन माँ जी हम तो जन्मदिन घर पे मनाएंगे, उन्हें नहीं बताया मैंने। मैं जानती हूँ अगर वो आई तो खर्चे बहुत होंगे और कोई रोक भी नहीं सकता।
अब सरला अपने घर में कुछ अच्छा खाने और बनाने को कह देती है, लेकिन शाम होते होते शीतल की सहेलियां वहां आ जाती हैं।
जरूर इन्हें बहू ने बुलाया है। सुबह तो कह रही थी इन्हें बताऊंगी तक नहीं, लेकिन कुत्ते को भी घी पचता है क्या?
इन दोनों को माँ जी के जन्मदिन के बारे में कैसे पता चला? माँ जी तो मुझे गालियाँ दे रही होंगी।
अरे शीतल क्या बना रही है, बड़ी ही अच्छी खुशबू आ रही है।
अरे बेटा तुम लोग आ गए, बड़े लेट आए हो। आओ आओ बैठो ना।
अरे हमें तो जीजू ने बताया कि आज आंटी जी की जन्मदिन पार्टी है तो हम भी चले आए, लेकिन जीजू कहीं नजर नहीं आ रहे।
अच्छा तो कुत्ता अपना ही है, इसे भी आज आने दे, इसकी भी खैर नहीं।
आंटी कुछ भी बनाओ लेकिन हमारा काजू कतली लाना नहीं भूलना।
अरे बेटा अभी लेकर आती हूँ। इतनी खुशी के दिन में काजू कतली नहीं खाया तो क्या खाया?
अब सरला फिर से पास की हलवाई की दुकान से अपनी बहू की सहेलियों के लिए काजू कतली लेकर आती है, जिसे खाने के बाद महिमा सरला से कहती है,
अरे सरला आंटी और नहीं है क्या काजू कतली? चिकन बहुत स्पाइसी बना है वैसे।
अरे बेटा है ना, अभी लेकर आती हूँ।
अब सरला बचे हुए काजू कतली में बीच से लाल मिर्च पाउडर भर देती है। अब जैसे ही पूनम और महिमा काजू कतली को खाती हैं, वो समझ जाती हैं इसमें मिर्च भरा हुआ है और अपनी बेइज्जती ना हो इस मारे वो उसे खा लेती हैं, लेकिन उनकी हालत बहुत खराब हो जाती है।
महिमा बेटा, पूनम, और लेकर आऊँ क्या आप दोनों की फेवरेट काजू कतली?
अरे नहीं नहीं आंटी जी, आज तो बहुत कुछ खा लिया है, अब पेट में जगह नहीं है बिल्कुल भी।
यार ये काजू कतली में जरूर शीतल की सास ने ही कुछ मिलाया है। चल ले यहाँ से, उससे पहले कि हम दोनों की बेइज्जती हो।
मुझे तो उल्टी होने वाली है ऐसा लग रहा है। वैसे जल कुकड़ी बुढ़िया मेहमानों की भी इज्जत नहीं कर सकती है क्या?
अब मांग कर देखना, काजू कतली खाएंगी, काजू कतली।
अब महिमा और पूनम के जाने के बाद सरला अपनी बहू शीतल को कहती है,
बहू कुछ बचा हो तो ला दे, अब तो तेरी सहेलियां भूल कर भी यहाँ नहीं आएंगी।
क्यों माँ जी, क्या किया आपने उनके साथ?
जो आज किया है ना वो जिंदगी भर नहीं भूलने वाली।
जब भी आती है तब कहती है काजू कतली खाऊंगी आज तो, जैसे इसके बाप की यहाँ कोई हलवाई की दुकान है।
माँ जी आपने क्या किया तो ये बताओ, मुझे तो अब डर ही लग रहा है।
मैंने उनके काजू कतली में मिर्च पाउडर भर दिया था।
हे भगवान, माँ जी अभी उनकी आंखों से आंसू आ रहे थे और मैं सोचूं ना जाने कि क्या हो गया दोनों को।
अब saas bahu के बीच ये बातें चल रही होती हैं, तभी सरला की पड़ोसन विमला का आना होता है।
क्या बात है सरला, आज तो तेरे घर मेहमान आए थे, कोई पार्टी थी क्या? लगता है तू अपनी पड़ोसन को बुलाना भूल गई, तभी तो मैं बिना बुलाए ही आ गई।
बहू जरा काजू कतली बची होगी, वो तो बिमला को लाकर दे।
अरे क्या बात है सरला, आज तो तू काजू कतली की पूछ रही है, कभी तो तू चीनी भी नहीं देती।
अरे तू काजू कतली तो खाकर देख, बहुत महंगी काजू कतली है, तू खाएगी तो कहेगी क्या बात है।
अब जैसे खाती है वैसे ही उसे थूकते हुए कहती है,
राम रे राम, आज तक तो नाम ही सुना था, अब तो ये खाने के बाद सच में लग रहा है कि लोग कुछ भी बना रहे हैं।
मुझे तो ये बड़ा पसंद है विमला, सबका अपना अपना टेस्ट होता है।
हाँ वो तो है, लेकिन तेरा टेस्ट ही खराब है, क्या कर सकते हैं।
देर से ही सही लेकिन सरला अपनी बहू की सहेलियों का आना छुड़वा देती है।
मानसी और जिमी रिश्ते में देवरानी जेठानी थी। दोनों में आपसी रिश्ते में बहुत अच्छा तालमेल था। मानसी जहां हिंदुस्तानी थी वहीं रूप रंग में काली थी, वहीं जिमी एक अंग्रेजन थी और रंग रूप में मानसी से बहुत सुंदर और गोरी थी, लेकिन फिर भी उसे अपने रंग रूप पर बिल्कुल घमंड नहीं था। एक दिन जिमी अपने कमरे में साड़ी पहन रही होती है, तभी मानसी वहां आती है और उसे साड़ी में उलझा देखकर हंसने लगती है।
जिमी तुम ये क्या कर रही हो? तुम्हें उलझने के लिए और कुछ नहीं मिला था जो तुम साड़ी में ही उलझ गई हो।
जेठानी जी, मैं क्या करूं, मैं कब से कोशिश कर रहे हैं कि साड़ी पहन लें, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहे हैं कि इसको पहने कैसे जाते हैं। आप लोग रोज़ रोज़ साड़ी कैसे पहन लेते हैं?
इतना भी मुश्किल नहीं है जितना तुम समझ रही हो, बस दो मिनट में बंध जाती है।
जेठानी जी, आप ये रोज़ पहनते हो इसलिए आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके लिए आसान है, मेरे लिए नहीं।
तुम इतना मत घबराओ, आज मैं तुम्हें बिल्कुल इजी तरीके से साड़ी पहनाना बताऊंगी, जिसके बाद तुम अकेले ही साड़ी पहन लोगी।
आप सच बोल रहे हैं?
हाँ मेरी अंग्रेजन देवरानी जी, मैं बिल्कुल सच बोल रही हूँ।
मानसी इतना कहकर जिम्मी की साड़ी पहनने में मदद करती है। तभी उसकी सास कावेरी वहां आती है और मानसी को जिम्मी के करीब देखकर गुस्से में कमरे के अंदर आती है और मानसी को जिम्मी से अलग करके जोर से धक्का देती है।
तुझे कितनी बार बोला है ना कि मेरी छोटी बहू से दूर रहा कर तू, लेकिन तुझे मेरी बात समझ ही नहीं आती ना।
माँ जी वो मैं।
ये बकरी की तरह मैं वो मत कर, समझी? आगे से मेरी जिम्मी बहू के आसपास भी मत दिख जाइयो। कहाँ ये इतनी सुंदर और कहाँ तू कोयले जैसी काली, कहीं तू मेरी बहू को नजर ना लगा दे।
मॉम आपकी कैसी बातें कर रहे हैं, जेठानी जी तो बहुत अच्छे हैं, वो तो बस मेरे साड़ी पहनने में मदद कर रहे थे, मुझे साड़ी पहनना नहीं आता है ना।
बहू, अगर तुझे कुछ चाहिए था या किसी मदद की जरूरत थी तो मुझे बोल देती, इस कोयले की खान को बुलाने की क्या जरूरत थी?
मॉम मैंने जेठानी जी को नहीं बुलाए थे, वो खुद ही आ गई, और अगर वो मेरी मदद भी कर देंगी तो इसमें क्या प्रॉब्लम हैंगे जो आप इतना शोर मचा रहे हैं।
बहू, तू अभी नई नई आई है इस घर में, इसीलिए तुझे कुछ पता नहीं है। तू चुप कर। क्या हुआ, तेरे पैरों में मेहंदी लगी हुई है क्या, जो यहाँ से हिलने का नाम ही नहीं ले रही है? जा नीचे जाकर काम कर, घर का सारा काम बिखरा पड़ा है।
अपनी सास का अपने प्रति ऐसा व्यवहार देखकर मानसी को बहुत दुख होता है, लेकिन वो बिना कुछ बोले वहां से चली जाती है और अपने घर के कामों में लग जाती है। थोड़ी देर बाद पड़ोस की कुछ औरतें कावेरी के घर उसकी छोटी बहू से मिलने आती हैं और कावेरी सबको उससे मिलवाती है। सभी हॉल में बैठकर आपस में बातें कर रहे थे कि तभी मानसी सबके लिए चाय लेकर आती है, जिसे देखकर उसकी पड़ोसन कमला बोलती है।
कावेरी बुरा मत मानना, लेकिन बड़ी बहू में तो तेरी किस्मत फूट ही गई। तेरी छोटी बहू जितनी सुंदर है, तेरी बड़ी बहू उतनी ही बदसूरत है, जैसे कोई काला कोयला हो।
अब क्या ही कर सकते हैं कमला, और इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है, जो सच है तू वही तो बोल रही है।
वही बात है बहन, पता नहीं तेरे बड़े बेटे ने इसके अंदर ऐसा क्या देख लिया, कौन सी खूबी दिख गई उसे जो इस कोयले की खान को अपनी पत्नी बनाकर ले आया।
कमला, इसीलिए कहते हैं कि प्यार अंधा होता है। जब इंसान को प्यार होता है तो उसे अच्छा बुरा सही गलत कुछ भी समझ नहीं आता, वरना वो इतनी बड़ी गलती कभी नहीं करता।
कावेरी अपनी पड़ोसनों के साथ मिलकर अपनी बड़ी बहू की बुराई कर रही होती है, जो चीज जिम्मी को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, और वो सबके बीच में बोल पड़ती है।
आंटी जी अगर ऐसी बात है तो फिर दक्ष जी भी पागल होंगे, क्योंकि उन्होंने भी तो बड़े भैया की तरह लव मैरिज करी है मेरे साथ।
बिल्कुल नहीं बहू, वो क्यों पागल होगा, वो तो तेरे जैसी अंग्रेजन को पसंद करके आया है, जो बिल्कुल दूध की तरह गोरी चिट्टी है, जैसे कोई मक्खन मलाई हो।
अच्छा, तो मैं अंग्रेजन है, फॉरेन से आए हैं और गोरी चिट्ठी हैं, इसलिए आप लोग मेरा इंसल्ट नहीं कर रहे, वरना मेरी भी इंसल्ट करने में आप लोग कोई कमी नहीं छोड़ते।
जिम्मी की बात का जवाब किसी के पास नहीं होता। उसकी बात सुनकर सभी वहां से चली जाती हैं और जिम्मी भी अपनी जेठानी को लेकर वहां से चली जाती है। समय बीतता है। कावेरी जिम्मी को उसकी जेठानी से अलग करने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन हर बार नाकामयाब हो जाती है। एक दिन मानसी रसोई में खाना बना रही थी, तभी जिम्मी भी वहां आती है और खाने के आइटम को देखकर उसे रहा नहीं जाता।
जेठानी जी, आज आपने कितना कुछ बनाए हैं खाने में, कितने टेस्टी खाने को देखकर तो मेरे से रहा ही नहीं जा रहा है। क्या मैं थोड़ा सा टेस्ट कर सकते हैं?
ये भी कोई पूछने वाली बात है, मैं अभी देती हूँ तुम्हें कुछ खाने को।
लेकिन जेठानी जी, अगर मॉम को पता चल गई कि मैंने सबके खाने से पहले खा लिए हैं तो वो बहुत सुनाएंगी।
तुम उसकी चिंता मत करो, माँ जी कभी सपने में भी रसोई में नहीं आती हैं, तुम आराम से खाओ।
मानसी इतना कहकर जिम्मी को एक थाली में खाना लगाकर दे देती है और वो आराम से रसोई की स्लिप पर बैठकर खाने लगती है। तभी अचानक से जिम्मी की नजर रसोई में आ रही अपनी सास पर जाती है और वो डर जाती है। जिम्मी घबराहट में स्लिप से उतरकर खाने की थाली अपनी जेठानी को पकड़ा देती है और खुद पूड़ियां तलने लगती है।
बस यही देखना बाकी रह गया था। फौरन से आने के बाद तेरी अंग्रेजन देवरानी को हमारे हिंदुस्तानी कल्चर का इतना ज्ञान है, और एक तू है जो सबके खाने से पहले खुद ठूसने लगी।
नहीं नहीं मॉम, वो जेठानी जी खाना नहीं खा रहे थे, वो तो मैं।
माँ जी वो क्या है ना कि मुझे बहुत भूख लगी थी, इसलिए मैंने सोचा कि खा ही लूँ।
इतनी जुबान लंबी करने से पहले अपनी अंग्रेजन देवरानी से ही कुछ सीख लेती। मेरे तो कर्म ही फूट गए तेरी जैसी बहू पाकर, ना ही रंग रूप ना ही गुण, दोनों में जीरो।
कावेरी इतना कहकर वहां से चली जाती है, जिसके बाद जिमी मानसी से बोलती है।
जेठानी जी, आप क्यों झूठ बोल रहे हैं मॉम से?
फर्क क्या पड़ता है, मेरी गलती नहीं होती तो भी माँ जी मुझे ही सुनाती और भी ज़्यादा सुनाती। और तुम मुझसे छोटी हो, तुम्हें हर मुसीबत से बचाना मेरी जिम्मेदारी है। अच्छा अब ये सब छोड़ो, तुम मुझे विदेशी खाना बनाना सिखाओ और मैं तुम्हें इंडियन खाना बनाना सिखाती हूँ।
Okay, no problem. वैसे भी दक्ष को इंडियन खाना बहुत पसंद है। जब उन्हें पता चलेगा कि मैं इंडियन खाना बनाना सीख गई हैं तो वो बहुत खुश होंगे।
जिमी और मानसी दोनों मिलकर खाना बनाने लगती हैं। दिन बीतते हैं। तभी एक दिन कावेरी की सहेली कुसुम उसके घर आती है और मानसी को घर की सफाई करते देखकर उसे घर की नौकरानी समझकर अपने पैर दबाने को कहती है। ये सब चीजें कावेरी के सामने हो रही थी, लेकिन वो कुछ नहीं बोलती, जिस पर मजबूर होकर मालिनी कुसुम के पैर दबाने लगती है। तभी उसका देवर दक्ष वहां आता है।
भाभी ये क्या कर रही हैं आप, उठिए। और आंटी जी आपको शर्म आती है कि नहीं आती है? किसी के घर में आके उसकी बहू से अपने पांव दबा रही है, शर्म नहीं आती आपको?
बहू?
किसकी बहू? मुझे नहीं पता था बेटा कि ये इस घर की बहू है।
आंटी जी आपको नहीं पता तो नहीं पता, लेकिन आपकी सहेली को तो पता था ना। माँ, आपने भी आंटी को बताया क्यों नहीं कि ये इस घर की बड़ी बहू है?
बताना क्या है, ये किस एंगल से हमारे घर की बहू लगती है। कुसुम ने इसे जो समझा ठीक समझा, ये नौकरानी ही है इस घर की।
लेकिन क्यों माँ, आखिर इनके अंदर कमी क्या है?
अपने पति और सास की सारी बातें उनसे कुछ दूर खड़ी जिमी सुन रही होती है, जिसे सुनकर वो उनके पास आती है।
मैं बताती हूँ दक्ष जी, मॉम मेरी जैसी गोरी और अंग्रेजन बहू चाहिए थी जो, लेकिन भाभी तो खाली है, इसलिए मॉम ने कभी उन्हें बहू होने का रिस्पेक्ट नहीं दिए। मैं जब से इस घर में आए हैं ये भेदभाव देख रहे हैं।
माँ, आज के ज़माने की होके आप ऐसी सोच रखती हो। भैया ने कितने भरोसे के साथ भाभी को आपके पास छोड़ा था ताकि आपको कोई तकलीफ ना हो, और आपने आपने उनकी ऐसी हालत करके रखी है। जब भैया को ये सब पता चलेगा ना तो वो भाभी को एक सेकंड के लिए भी आपके पास नहीं छोड़ेंगे। वो इन्हें लेके हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से चले जाएंगे और कभी वापस नहीं आएंगे आपके पास। और आप अपने बेटे को देखने के लिए तरस जाओगी पूरी जिंदगी। और ये बात कोई और नहीं, मैं खुद बताऊंगा भैया को।
अपने बेटे की बात सुनकर कावेरी डर जाती है और सबसे हाथ जोड़कर माफी मांगने लगती है और अपनी गलती पर पछताते देखकर सभी उसे माफ कर देते हैं। जिसके बाद कावेरी दोबारा कभी मानसी को उसके काले रंग के चलते ताना नहीं मारती और ना ही दोनों बहुओं में कभी भी कोई भेदभाव करती।
आज तो सारी की सारी पेप्सी अकेले ही पी जाऊंगी। अब जल्दी से कमरे में जाती हूँ। अगर माँ ने मुझे इतनी रात को पेप्सी ले जाते हुए देख लिया तो मेरे सारे अरमान पेप्सी में बह जाएंगे।
सुमन इतना बोलते हुए अपने कमरे में जा ही रही होती है कि तभी उसकी माँ कविता उसको आवाज़ लगाती है।
सुमन, तू इतनी रात कहाँ से आ रही है?
लो, जिसका डर था वही हुआ।
क्या हुआ? कुछ बोलती क्यों नहीं? मैं तुझसे कुछ पूछ रही हूँ।
कुछ नहीं माँ, वो तो मैं रसोई में पानी लेने आई थी बस।
अच्छा ठीक है, अब जाकर कमरे में सो जा। मैं भी जाकर सो जाती हूँ, बहुत रात हो गई है।
Thank God, आज तो आपने बचा लिया, वरना आज तो माँ मेरा बुरा हाल करती।
क्या हुआ, अब कमरे में जाती क्यों नहीं?
बस माँ जा रही हूँ।
सुमन इतना बोलकर अपने कमरे में चली जाती है और एक गिलास में पेप्सी डालकर मूवी देखने लग जाती है। कुछ देर बाद सो जाती है। ऐसे ही वक्त गुजरता है और सुमन आए दिन सबसे छुपाकर पेप्सी पिया करती। ऐसे ही एक रात सुमन कमरे में बैठकर पेप्सी पी रही होती है कि तभी अचानक से उसके कमरे में कविता आ जाती है। कविता को ऐसे अचानक से देखकर सुमन बहुत डर जाती है और वो कहती है,
माँ आप यहाँ?
हाँ, तू इतनी रात जाकर क्या कर रही है?
कु, कु, कुछ नहीं माँ, मैं वो वो हाँ मैं थोड़ी सी पढ़ाई कर रही थी।
अच्छा, तू अपनी माँ के आगे झूठ बोलेगी और तेरी माँ तुझ पर विश्वास कर लेगी?
इतनी बेवकूफ़ समझती है क्या तू मुझे?
माँ सच में मैं पढ़ाई ही कर रही थी, आप चाहे तो मेरा लैपटॉप देख लीजिए।
वो तो मैं देख लूंगी, लेकिन उससे पहले तू मुझे ये बता कि ये पेप्सी की बोतल यहाँ क्या कर रही है?
प, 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 पता नहीं माँ, मुझे कुछ नहीं पता कि ये यहाँ कैसे आई। हो सकता है मैं दिन में यहाँ रख कर भूल गई होंगी।
लेकिन ये तो ठंडा है, जैसे अभी अभी फ्रिज से लेकर आई है।
आज तो तू गई सुमन, आज तो तेरी खैर नहीं। अब माँ मुझे बहुत मारेंगी।
क्या हुआ, बोलेगी या नहीं बोलेगी?
वो क्या है ना माँ, मुझे ना एक बीमारी है, मुझे रात में पेप्सी पीने का मन करता है। अगर मैं रात को पेप्सी नहीं पीती हूँ तो मेरे शरीर में अजीब सा होने लगता है, मानो कि अभी मैं मर जाऊंगी, बस इसीलिए।
वाह बेटा, क्या kahani बना रही है तू। आज तक मैंने ऐसी बीमारी के बारे में नहीं सुना है।
वो माँ मार्केट में ना अभी नई नई आई है, इसीलिए ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता नहीं है।
मेरी बात सुन, तू ज्यादा होशियार मत बन। मैं तेरी माँ हूँ ना कि तू मेरी माँ है। ये रात को पेप्सी पीना छोड़ दे, वरना बीमार से तो नहीं पता, लेकिन मेरे हाथों मार जरूर खाएगी।
माँ मेरा कान छोड़ो, बहुत तेज दर्द हो रहा है। आप जैसे बोलोगी मैं वैसा ही करूँगी।
और हाँ, कल जल्दी से उठकर तैयार हो जाइयो, क्योंकि कल तुझे देखने के लिए लड़के वाले आ रहे हैं।
ठीक है माँ, पहले आप मेरा कान तो छोड़ दो।
कविता सुमन के कान छोड़ देती है और अपने कमरे में चली जाती है। अगले दिन सुबह सुमन को देखने के लिए सरला और उसका बेटा आता है। सरला को सुमन बहुत अच्छी लगती है और वो रिश्ते के लिए तय कर देती है। और कुछ ही हफ्तों बाद सुमन की शादी हो जाती है और वो सरला के घर में बहू बनकर आ जाती है। सुमन के ससुराल में सरला के अलावा उसकी जेठानी शोभा भी रहती थी। दिन बीतते हैं और सुमन अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारी बखूबी संभाल लेती है। ऐसे ही एक रात सभी खाना खाकर अपने कमरे में आराम कर रहे होते हैं और सुमन अपने कमरे में बैठकर खुद से बोलती है।
जब से अपने ससुराल आई हूँ तब से एक भी दिन मैंने पेप्सी नहीं पी हूँ। आज पेप्सी पीने का बहुत मन कर रहा है। एक काम करती हूँ, फ्रिज से पेप्सी लाकर पी लेती हूँ। अभी सभी सो रहे होंगे, किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा।
सुमन इतना बोलकर अपने कमरे से बाहर निकलती है और अपने आसपास देखकर सीधा रसोई में चली जाती है और पेप्सी पीने लगती है। तभी उसकी जेठानी शोभा अपने कमरे से बाहर आती है और रसोई में लाइट जला देखकर खुद से बोलती है।
इतनी रात को कौन है रसोई में? अरे कहीं चोर तो नहीं घर में? अरे नहीं नहीं, अगर चोर होता तो वो रसोई में क्या करेगा? ये सब तो वहां जाकर ही पता चलेगा।
शोभा इतना बोलकर रसोई में जाती है और वहां सुमन को देखकर हैरान हो जाती है।
देवरानी जी आप यहाँ?
जेठानी जी आ, आप यहाँ?
अरे मैं जो सवाल तुमसे पूछ रही हूँ वही सवाल तुम मुझसे क्यों पूछ रही हो? तुम इतनी रात को रसोई में क्या करने आई हो?
अब इसके लिए कौन सा बहाना बनाऊं?
क्या हुआ, कुछ बोलती क्यों नहीं?
जेठानी जी आप भी कैसी बातें कर रही हो, इतनी रात को अगर मैं फ्रिज के पास हूँ तो पानी ही पी रही होंगी, भजी तो तलने नहीं आऊंगी ना।
अच्छा, तुम अपने कमरे में पानी लेकर नहीं सोती हो क्या? कल से अपने कमरे में पानी लेकर जाना, ठीक है?
वो सब तो ठीक है, लेकिन आप मुझे ये बताओ कि आप यहाँ क्या करने आई हो?
बिल्कुल तुम्हारी तरह पानी लेने, ना कि भजिया तलने। अब आगे से हटो और पानी लेने दो।
शोभा सुमन को साइड करती है और फ्रिज से पानी लेकर अपने कमरे में चली जाती है। शोभा के पीछे पीछे सुमन भी अपने कमरे में चली जाती है। ऐसे ही दिन बीतता है और सुमन आए दिन आधी रात को रसोई में जाकर पेप्सी पीने चली जाती है और किसी को भी पता नहीं चलता है। ऐसे ही एक दिन सरला की पड़ोसन विमला घर आती है।
सरला कहाँ है तू?
हाँ बोल, यही हूँ मैं।
हाँ हाँ दिख गई, मैं कोई नशा थोड़ी करके आई हूँ जो मुझे तू दिखाई नहीं देगी।
अच्छा, बकवास करना बंद कर और ये बता तू आई क्यों है?
कैसी है तू सरला? कम से कम बैठने को तो बोल दे, ठंडी ठंडी पेप्सी मंगवा दे, थोड़ा सांस तो लेने को दे।
अच्छा बैठ जा, वैसे भी तू बिना कुछ खाए पिए यहाँ से जाएगी नहीं। रुक, मैं अभी बहू को बुलाती हूँ।
तू अपनी बहू को तो बुलाएगी, मेरी बहू तो आएगी नहीं यहाँ पे।
विमला इतना बोलकर हंसने लगती है। विमला के ऐसे मजाक पर सरला उसको घूरती है और अपनी बहू को बुलाती है।
जी माँ जी आपने बुलाया?
जी माँ जी, आपने बुलाया?
हाँ, विमला के लिए पेप्सी ले आ और कुछ खाने को भी ले आई हूँ।
विमला मोटी जब देखो दूसरों के घरों में खाने पीने आ जाती है। अगर पेप्सी पीने का इतना ही शौक है तो अपने घर में पेप्सी लाकर पिया करना, यहाँ मुझे पेप्सी मिलती नहीं है और ये और पीने आ गई।
क्या हुआ देवरानी जी? जाओ पेप्सी और कुछ खाने को लेकर आ जाओ।
कुछ नहीं जेठानी जी, वो मैं कह रही थी कि हमारे घर में पेप्सी खत्म हो गई है, अगर विमला आंटी कहे तो मैं उनके लिए चाय बना कर ले आती हूँ।
लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है? अभी कल ही तो पेप्सी लेकर रखी थी, रात भर में खत्म कैसे हो सकती है? कोई बात नहीं, तुम जाकर चाय ही बना दो।
क्या बहू, तू भी कैसी बात कर रही है? इतनी गर्मी में कौन चाय पीता है? रहने दे, तू बस एक गिलास ठंडा पानी ला दे।
सुमन विमला को ठंडा पानी लाकर देती है। विमला पानी पीती है और अपने घर चली जाती है। ऐसे ही वक्त गुजरता है और सरला के घर कोई भी आता, सुमन कोई ना कोई बहाना बनाकर पेप्सी देने से मना कर देती। ये सब शोभा को बहुत अजीब लगता। ऐसे ही एक रात सुमन अपने कमरे में पेप्सी पीकर सो जाती है। अगले दिन शोभा उसके कमरे में सफाई करने के बहाने आती है और कमरे में पेप्सी की बोतल देखकर हैरान हो जाती है और वो खुद से बोलती है।
लो, ये महारानी तो खुद रात में पेप्सी पिया करती है और बहाने बना दिया करती है। आज तो इसकी पोल पट्टी खोल ही दूंगी। उस दिन मुझे बहुत बोल रही थी ना कि रसोई में भजिए तलने आई है, आज मैं इसके भजिए तलवाती हूँ।
शोभा इतना बोलकर सुमन के कमरे से बाहर निकल जाती है और रात होने का इंतज़ार करती है। रात को सभी अपने अपने कमरे में सो रहे होते हैं। तभी सुमन मौका पाकर रसोई में जाती है और पेप्सी पीने लगती है। तभी अचानक से शोभा उसको बोलती है।
पी लो पी लो, आज ही सारा पीकर खत्म कर देना और कल कोई आएगा तो उसके सामने बहाना बना देना।
भाभी आप यहाँ?
बिल्कुल, रात को पेप्सी पीने वाली देवरानी। आज ही सुबह मुझे पेप्सी चोर के बारे में पता चला, लेकिन मैं तुमको रंगे हाथ पकड़ना चाहती थी। अब माँ जी को बोल दूंगी।
नहीं नहीं, ऐसा मत करना, मुझे पेप्सी पीना बहुत पसंद है और पेप्सी रात को ही पीने में अच्छी लगती है। आप मुझे माफ़ कर दीजिए।
सुमन शोभा से माफ़ी मांगती है और वादा करती है कि वो रात को पेप्सी नहीं पिएगी। और इस तरह से रात को पेप्सी पीने वाली देवरानी का भांडा फूट जाता है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।